भारत की अकाश दीब बांगलादेश के खिलाफ टेस में अपने गेन बाजी से धमाल मचा रहे हैं। उन्होंने फ्राइडे को बांगलादेश की पहली पारी में लगातार दो गेन पर दो विकेट जटके। अपने दूसरे ओवर और बांगलादेश की पारी के नौवे ओवर में यानि लंच से ठीक पहले ओवर में लगातार दो गेन पर जाकिर हसन और मैमुनल हक को आउट किया। अकाश ने 9 वे ओवर की पहली गेन पर जाकिर और फिर दूसरी गेन पर मैमुनल को क्लीन बोल्ट किया जाकिर ने तीन रन बनाए और जबकि मैमुनल खाता भी नहीं खोल सके अकाश जीब का ये सिर्फ दूसरा टेस्स मैच है उन्होंने इसी साल फरवरी में इंगलिन के खिलाफ डेब्यू किया था और अपनी गेन बाजी से इंगलिश टीम को खूब परिशान किया था उनका अंतराश्टी अस्तर पर शांदार प्रदर्शन जारी है हालाकि अकाश जीब के लिए ये सफर इतना आसान बिल्कुल नहीं था आईए जानते हैं उनके संगर्श की कहानी को 27 साल के अकाश जीब ने इंगलिन के खिलाफ इसी साल फरवरी मार्श में पास्ट इस मैचों की सीरीज के चौथे मुकाबली में उतरते ही कमाल कर दिया था उन्होंने इंगलिन की पहली पारी में शुरुवाती तीन विकेट लेकर धमाल मचाया था अकाश जीब को अनुफवी तेज गेंबास जस्परीद बूमरा की जगा खेलने का मौका मिला था अकाश जीब ने कप्तान रोहिट शर्मा के भरोसे को सही साबित किया और यादगार प्रदर्शन किया अकाश जीब के लिए राश्ची टीम के लिए खेलने का सफर आसान बिलकुल नहीं था मूल रूप से बिहार के रहने वाले इस खिलाडी ने अपने जीवन में संघर्श के कई दोर देखे हैं कभी पिता भाई के निधन ने तोड़ा तो कभी आर्थिक ठंगी के कारण क्रिकेट छोड़ना पड़ा अकाश के पिता उन्हें सरकारी नौकरी करते देखना चाहते थे उन्होंने कई परिक्षाएं भी दी लेकिन उनके मन में हमीशा से क्रिकेट चल रहा था पड़ाई में उतना मन नहीं लगता था वो क्रिकेट के लिए ज़ादा समय निकालते थे और अकाश दीप ने पीटी आई से कहा था कि लोग बच्पन में उन्हें ताने सुनाते थे यहां तक कि दोस्तों के घयवाले भी उनकी बुराई करते थे अपने बच्चों को उन से दूर रहने की सिला देते थे भाते तेज गेंद बास ने बताया कि लोग ये कहते थे कि आकाश से दूर रहो उसके संगत सही नहीं है और उनकी संगत में आप बिगड़ जाओगे हालाकि अकाश दीप अब किसी की आलोशना नहीं करते हैं अकाश के लिए 2015 उनके जीवन का सबसे कठिन साल रहा उन्होंने 6 महीने के अंदर अपने पिता और भाई दोनों को खो दिया था पिता का निधन स्ट्रोक के कारण हुआ था महीं 2 महीने बाद उनके भाई ने भी दुनिया छोड़ दी थी अकाश दीप के घर में पैसे नहीं थे उन्हें अपनी मा की देखभाल करनी थी इस कारण उन्होंने क्रिकेट को 3 साल के लिए छोड़ दिया था बाद में अकाश दीप को लगा कि वो क्रिकेट से जादा दिन दूर नहीं रह सकते इसके बाद दुरगापूर चले गए वहाँ से फिर कॉलकाता पहुंचे एक छोटे से कमरे में भाई के साथ रहने लगे अकाश अपने दोस्त का शुक्रिया हमेशा करते हैं उन्होंने बताया कि दोस्त ने ही उन्हें बुरे समय में काफी मदद की थी दुरगापूर में उन्हें कलब क्रिकेट में खेलने का मौका मिला टैनिस गेन की क्रिकेट ने उनकी खूब कमाई हो जाती थी दुरगापूर में चाचा ने भी काफी मदद की उन्होंने अकाश को मुश्किलों से बाहर निकाला और क्रिकेट पर ध्यान देने को लिए प्रेरित किया अकाश ने 2019 में बंगॉल के लिए पहला प्रत्थम श्रेणी मैच खेला उसी साल लिस्ट A और T20 फॉर्मेट में भी डेब्यू का मौका मिला अंतराश्य क्रिकेट में एंट्री से पहले अकाश ने बंगाल के लिए 22 टॉप लेवल मैच खेली हैं इस दौरान उन्होंने 116 विकेट लिए लिस्ट A के 28 मैचों में उनके नाम 42 विकेट से हैं वही 42 T20 में उन्होंने 49 विकेट चटके हैं अकाश आईपियल में विराट कुरी की टीम रॉयल चैलेंजर्स बैंगलूरू यानी RCB के लिए खेलते हैं उन्होंने टीम के लिए आठ मैचों में साथ विकेट लिए हैं अकाश दीब ने चिपोक में बल्ले से भी कमाल किया है उन्होंने 17 रन बनाए थे और अश्विन के साथ आठवे विकेट के लिए 24 रन की छोटी मगर उपयोगी साज़ेदारी निभाई बारत की पहली पारी 376 रन पर समाप्त हो गई थी अश्विन ने 113 रन बनाए जबकि रविंद्र जड़ेजा ने 86 की पारी खेली ये शश्वी जैसवाल ने 56 रन बनाए बांगलादेश की ओर से हसन महमूद ने 5 विकेट लिए जबकि तसकीन एहमत के नाम 3 विकेट रहे ऐसी और भी अपडेट्स के लिए देखते रहे ये क्रिकेट के सिरी